उत्तीर्णता का जो लॉजिक है, वो जो उत्तीर्णता की जो कार्रवाई जो Bihar Board द्वारा की जाएगी उसमें भी बदलाव किया गया है। इसमें बदलाव यह किया गया है कि यदि कोई विद्यार्थी ने पांच विषयों के अलावा यदि छठे अतिरिक्त विषय का चयन करता है और यदि वह प्रथम पांच विषय में से किसी भी एक विषय में यदि वह फेल कर जाता है तो उसको उसके छठे अतिरिक्त विषय के अंक से परिवर्तित कर दिया जाएगा, बशर्ते कि उसके उन पांच उत्तीर्ण विषयों में से एक हिंदी या अंग्रेजी अवश्य होगा। इसका तात्पर्य यह हुआ कि जो भी विद्यार्थी यदि एडिशनल सब्जेक्ट यदि लेते हैं और यदि वे दो लैंग्वेज पेपर्स और तीन ऑप्शनल पेपर्स, इन पांचों पेपर्स में से किसी भी एक विषय में यदि वह अनुत्तीर्ण होते हैं, यदि वह फेल करते हैं, तो उनका, और यदि वह एडिशनल विषय में यदि वह उत्तीर्ण होते हैं, पास करते हैं, तो उनका फेल का सब्जेक्ट उस एडिशनल सब्जेक्ट से रिप्लेस हो जाएगा और वह विद्यार्थी ओवरऑल पास माना जाएगा। इसका लाभ यह होगा कि विद्यार्थियों के उत्तीर्णता के प्रतिशत में बढ़ोतरी होगी।
Bihar Board ने तो कमाल कर दिया है, बिल्कुल आप लोगों की टेंशन यहाँ पे खत्म हो गई है। सब्जेक्टिव में आपको भर भर के मार्क्स देगी Bihar Board. यहाँ पे 40 प्लस 40 का पैटर्न अपनाया गया है। वो 40 प्लस 40 का पैटर्न क्या है, कैसे आपको 40 प्लस 40 जो है वो आपको टॉप भी करा सकता है और जो इसका एग्जाम नहीं भी अच्छा गया है वो भी काफी अच्छे मार्क्स यहाँ पे ला सकता है। तो ये 40 प्लस 40 का पैटर्न सबसे पहले आपको ABHISHEK Tutorial पर बताया जा रहा है। हालांकि इसके बाद और भी लोग वीडियो बनाने लगेंगे, लेकिन जैसा कि आपको पता है कि कोई भी अपडेट सबसे पहले आती है तो वो ABHISHEK Tutorial पे ही आती है और यहाँ पे सबसे पहले और सबसे फास्ट अपडेट आपको दिया जा रहा है। तो सबसे पहले अपडेट पाने के लिए चैनल पे पहली बार है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक कर ले, क्योंकि यही मिलती है Bihar Board की हर लेटेस्ट अपडेट आपको सबसे पहले। आपको बता दें कि Bihar Board जो इंटर की परीक्षा कंडक्ट हुई है तो ऐसे में Bihar Board ने ये 40 प्लस 40 का सब्जेक्टिव पैटर्न लाया है, यानी कि इस तरीके से मार्क्स जो है आपकी कॉपी में दिए जाएंगे, जिसमें लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय सभी प्रश्नों को शामिल किया जाएगा। अब बात करते हैं कि ये 40 प्लस 40 आखिर पैटर्न क्या है, बिल्कुल ध्यान से देखिएगा पूरी वीडियो। इससे पहले होता क्या था कि कोई भी स्टूडेंट जो है आ, किसी एक विषय में क्रॉस लगने की वजह से फेल हो जाता था, कोई दो विषय में क्रॉस लगने की वजह से फेल हो जाता था और बाद में स्क्रूटनी के लिए आवेदन करना पड़ता था। तो स्क्रूटनी के लिए आवेदन करता था जिससे कि एक सब्जेक्ट का सौ रुपया लगता था और बाद में उसके मार्क्स भी नहीं बढ़ते थे। तो इसका टेंशन अब यहाँ पे खत्म हो जाएगा। पूरी प्रक्रिया समझिए फोर्टी प्लस फोर्टी का पैटर्न। इस बार जो इंटर परीक्षा कॉपी जांच हो रहे हैं इसमें Bihar Board इसी पैटर्न को फॉलो करने जा रही है और इसी पैटर्न को मैट्रिक में भी दोहराया जाएगा। इंटर मैट्रिक रिजल्ट 2023 अपने मोबाइल में चेक करने के लिए आपको प्ले स्टोर में जाना है और Bihar Board रिजल्ट 2023 यहाँ पे आपको सर्च करना है। जैसे ही सर्च करेंगे आपके सामने सेकंड नंबर पर जो ब्लू कलर का ऐप आएगा उस पर आपको क्लिक करना है।
क्लिक करेंगे और इसे इंस्टॉल करने से पहले आपको 5 स्टार और यहाँ पे Bihar Board रिजल्ट 2023 लिख करके पोस्ट कर देना है। उसके बाद इंस्टॉल करने के बाद आपको यहाँ पे ओपन करना है। ओपन करेंगे तो टेंथ रिजल्ट और ट्वेल्थ रिजल्ट लिखा हुआ आएगा। ट्वेल्थ वाले ट्वेल्थ पे क्लिक करेंगे, टेंथ वाले टेंथ पे क्लिक करेंगे। तो ट्वेल्थ रिजल्ट 2023 पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको ऊपर की ओर लिखा हुआ आएगा check result now. Check result now पे आप क्लिक करके आप अपना रिजल्ट जो है वो आसानी से अपने मोबाइल में देख सकते हैं। तो आपको बताते हैं कि जैसे अगर आपने यहाँ पे मार्क्स प्राप्त किए, एक सब्जेक्ट में आपका 100 मार्क्स का होता है, 50% आपके ऑब्जेक्टिव होते हैं और 50% आपके सब्जेक्टिव होते हैं। तो पहला जो आपका पेपर होगा जो 100 मार्क्स का होगा, चाहे वो हिंदी का है, इंग्लिश का है या आपका मैथ्स का है या कोई अदर सब्जेक्ट आर्ट्स का है या कॉमर्स का है, अगर वो 100 मार्क्स का है और 50% आपने ऑब्जेक्टिव बनाए हैं और 50% आपने सब्जेक्टिव किए हैं, तो ऐसे में जो आपका लघु और दीर्घ उत्तरीय में 50 नंबर का जो पैटर्न है वो 40 प्लस 40 में काउंट किया जाएगा। यानी 40 प्लस 40 कहने का रेशियो है कि अगर आपका ऑब्जेक्टिव अच्छा गया है तो आपके सब्जेक्टिव में 40 मार्क्स का प्रावधान किया जाएगा, यानी आपको उस सब्जेक्ट में 40 मार्क्स मिल सकते हैं। यहाँ पे Bihar Board ने इस तरह की छूट जो है इस बार कॉपी जांच करने वालों को दे दी है। पहले क्या होता था कि कॉपी जांच करने वाला भी डरकर कॉपी जांच करता था, यानी कि उसे डर लगता था कि कहीं ज़्यादा मार्क्स अगर दे दिया जाए और फिर इंटरव्यू हो वैसे स्टूडेंट्स का तो कहीं मेरे पे ही कार्रवाई नहीं हो जाए कि आपने इतने मार्क्स कैसे दे दिए, स्टूडेंट तो आंसर ही नहीं दे पा रहा है। यानी कि कहीं ना कहीं जो कॉपी जांच करने वाला था वो भी बॉन्डिंग में हो जाता था और वो भी खुलकर मार्क्स नहीं दे पाता था, है ना। जो 5 मार्क्स का था उसमें 3 मार्क्स 4 मार्क्स देकर छोड़ देता था बहुत अच्छा लिखने पे भी। लेकिन इस तरह से अगर आज़ादी मिल गई है कॉपी जांचने वालों को तो वो आपको सब्जेक्टिव में बिल्कुल अच्छे मार्क्स देगा। यानी कि Bihar Board ने क्लियर कर दिया है क्या 40 प्लस 40 का रेशियो अपनाया जाएगा और 40 प्लस 40 रेशियो के अनुसार हर स्टूडेंट को मार्क्स दिया जाएगा। यानी कि नॉर्मल स्टूडेंट भी होगा तो उसको 40 मार्क्स पहुंचना बहुत आसान हो जाएगा। यानी कुल गेम जो हो गया है यहाँ पे, अगर 40 मार्क्स आपके सब्जेक्टिव में बन पा रहे हैं 50 मार्क्स में तो बहुत बहुत अच्छा मार्क्स है। और इस तरीके से अगर आपने ऑब्जेक्टिव में अच्छा परफॉर्मेंस कर लिया है तो आपको यानी एक ही सब्जेक्ट में आप 85% मार्क्स जो है वो गेन कर सकते हैं। ये अपने आप में बहुत अच्छा बहुत अच्छा तरीका है। यही नहीं, ये जो 40 प्लस 40 का रेशियो होगा वो ऑब्जेक्टिव में भी अपनाया जाएगा। ठीक है, अब बोलोगे सर कि ऑब्जेक्टिव में जितना सही होगा उतना ही मार्क्स देगी, तो जी हाँ बिल्कुल आप सही है, जितना आपने सही बनाया है उतना ही मार्क्स मिलेगा, क्योंकि उसमें कॉपी जांच नहीं होती। ऑब्जेक्टिव में आपका कंप्यूटराइज होता है और कंप्यूटराइज ही आपके मार्क्स मिलते हैं। लेकिन अगर आपने ऑब्जेक्टिव में 40 प्लस मार्क्स गेन किए हैं जो 50 मार्क्स का ऑब्जेक्टिव है उसमें अगर आपने 50 से कम यानी 40 प्लस मार्क्स गेन कर लिए हैं तो ये आपको कहीं ना कहीं सब्जेक्टिव में बेनिफिट दिलाएगा। यानी कि जब टोटलिंग किया जाता है आपका सब्जेक्टिव का मार्क्स और ऑब्जेक्टिव का मार्क्स टोटलिंग किया जाता है, उस टाइम ये देखा जाएगा कि आपने ऑब्जेक्टिव में कितने मार्क्स गेन किए हैं और सब्जेक्टिव में आपके कितने मार्क्स बन रहे हैं। तो उस तरीके से वहां पर जो ग्रेस मार्क्स का पैटर्न है वो वहां पर लागू किया जाएगा। आपको पता है कि ग्रेस मार्क्स उन स्टूडेंट्स के लिए है जिनका सभी विषय अच्छा है और कोई दो विषय या एक विषय में मार्क्स कम बन रहे हैं, उनको ग्रेस मार्क्स का प्रावधान पहले से ही दिया गया है। यानी कि ये 40 प्लस 40 का जो पैटर्न है इस बार रिजल्ट में तहलका मचा देगा और रिजल्ट छात्रों का बहुत ही ज्यादा शानदार होगा। तो
साथ ही साथ छात्रों को एक और राहत दिया गया है कि जैसे कोई विद्यार्थी अगर किसी एक विषय में फेल कर जाता है या किसी एक विषय में क्रॉस लग जाता है और अगर उसने एक्स्ट्रा सब्जेक्ट ले रखा है तो उसका जो सब्जेक्ट है उसे वो चेंज कर दिया जाएगा और एक्स्ट्रा सब्जेक्ट से पास कर दिया जाएगा, यानी उसे फेल नहीं किया जाएगा। लेकिन यहाँ पे शर्त ये रखा गया है कि वो विद्यार्थी हिंदी या इंग्लिश में अवश्य पास हो। अगर आप हिंदी या इंग्लिश में फेल कर जाते हैं तो ऐसे में एक्स्ट्रा सब्जेक्ट ले रखे हैं तो भी आपको इसका कोई भी फ़ायदा नहीं मिलेगा। अगर आप एक्स्ट्रा सब्जेक्ट में जैसे कि बायो ले रखे हैं या मैथ ले रखे हैं और किसी एक सब्जेक्ट में फेल कर रहे हैं तो आपको उसे मिलाकर पास कर दिया जाएगा, आपको फेल नहीं किया जाएगा। छात्रों का ये भी कंफ्यूजन रहता है कि अगर मेन सब्जेक्ट में मैथ है और एक्स्ट्रा में बायो है तो क्या मैं बायो में अगर ज़्यादा नंबर आ जाता है तो बायो से रिजल्ट हो जाएगा? तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, आपका रिजल्ट मैथ से ही माना जाएगा। भले ही आपका मैथ में 40 हो जाए और बायो में 50 हो जाए, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। एक्स्ट्रा सब्जेक्ट का मार्क्स तब ऐड होता है जब आप मैथ में फेल हो जाते हैं, तो आपको उस स्थिति में अगर आप बायो में पास हो रहे हैं, मैथ में फेल हो रहे हैं, तो आपको बायो से रिजल्ट बनाकर दिया जाता है। ठीक है, कम और ज़्यादा मार्क्स आने पर कोई भी मार्क्स आपका ऐड नहीं किया जाएगा। जो आपका मेन सब्जेक्ट रहेगा वही मेन सब्जेक्ट से ही आपका रिजल्ट होगा, भले ही आपका मेन सब्जेक्ट में कम हो और एक्स्ट्रा सब्जेक्ट में ज़्यादा हो, इससे आपको कोई चेंजिंग नहीं होगा।
इसी शुभकामना के साथ मिलते हैं आपसे नई वीडियो में। बने रहे इस चैनल पे ताकि Bihar Board की हर लेटेस्ट अपडेट आपको मिलती रहे।
और आपका इंस्टाग्राम का आईडी ऊपर शो कर रहा है, आप इंस्टाग्राम पे डायरेक्ट मुझे मैसेज भी कर सकते हैं अगर आपको किसी तरह की कोई हेल्प चाहिए।